रमुकार महामंद्र की साधना से भक्तों के रोग, संताप और कश्टों को दूर करने वाले दिगंबर चैन आचारेश्री कल्याण सागर्शी महराज आज भी रमुकार मंद्र वाले बाबा के नाम से पूजे जाते हैं आचारेश्री का चन्म 25 नवंबर सन 1933 को मध्यप्रदेश की नीमत चिले में स्थेत जमुनिया कला ग्राम में हुआ था आचारेश्री 108 कल्याण सागर्शी महराज के ग्रस्त अवस्था का नाम शांतिलाल जी पाट मिधा आचारेश्री के पिता शिरी भवर लाल जी और माता शिरी मती कंगुबाई थी आचारेश्री ने बिये की लौकिक सिख्षा को पूर्ण कर 25 नबंबर 1983 को मध्यप्रदेश के मधिसौर में आचारेश्री 108 सनमति सागर्शी महराज अजमीर वाली से मुनी दीख्षा को अंगीकार किया और मुनी श्री 108 कल्यार सागर्शी महराज की नाम से प्रख्यात हुए आचारेश्री ने अपना प्रथम चातुरमास राजिस्थान के जैपुर स्थित अतिश्यशेद्र शूलकिरी खानियाजी में संपन किया जब तप में अग्रिसर होकर आचारीश्री को 25 नवंबर सन 1985 में जारखंड के शाष्वत सिद्शेद्र शिरी सम्मेद शिखर्शी में आचारीश्री 108 सनमति सागर्शी महराज द्वारा आचार्य पद प्रदान किया गया आचारीश्री ने 21 अक्टूबर सन 1993 को मध्य प्रदेश के मंदिसोर इस्तेत अतिश शिद्र बही पार्श्वनाथ तीर्थ में सम्ता पूर्वक समाधी मरण किया नमुकार मंत्रवाले बाबा आचारीश्री 108 कल्याण सागर्जी महराज के 30 समाधी दिवसपर जिन्वाडी चानल की ओर से बारंबार नमन